Hello everyone, welcome to X Moba. So guys, आज के वीडियो में देखेंगे कि हम Mobile Legends में रिचार्ज कैसे कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो मेरे मोबाइल में अभी, आई मीन मेरे गेम में अभी 206 Diamond अवेलेबल है, ठीक है। तो फटाफट चलते हैं अपने Website में, ठीक है। तो सबसे पहले अपना क्रोम या सफारी जो भी हो खोल लेना। मैं अपना सफारी खोल रहा हूँ और इधर जाके आप सिंपल ड्यू सर्च करना, सिंपल ड्यू डॉट कॉम, ठीक है। अभी मैं लॉगिन हूँ, मैं एक बार लॉग आउट करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। अभी मैं लॉग आउट हो गया, ठीक है। तो आपको ये थ्री डॉट दिख रहा है, इस पर क्लिक करना और ये लॉगिन स्लैश रजिस्टर वाली बटन है ना, इस पर क्लिक करो। जैसे इस पर क्लिक करोगे एक डायलॉग बॉक्स ओपन होके आएगी। इस पर क्या करना है, आपको लॉगिन विद गूगल पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन विद गूगल पे करोगे फिर आपका जो भी जीमेल अकाउंट है वो अवेलेबल होगा। तो मैं अपना वाला चूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। चूज़ करने के बाद आप देख सकते हो वैलेट में मेरे ऊपर यहाँ पे टॉप राइट साइड में दो सौ बीस रुपये पड़े हैं, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट रिचार्ज नहीं करूँगा वैलेट से, अभी मैं दिखाऊंगा कि वैलेट में डालते कैसे हैं और फिर उसके बाद आपको रिचार्ज करके दिखाऊंगा विद इन वन सेकेंड, ठीक है। तो सबसे पहले वैलेट वाले बटन पे क्लिक करो और आप देख सकते हो वैलेट बैलेंस दो सौ बीस है। तो मैं कुछ रुपए और ऐड करूँगा, ठीक है। तो ऐड वैलेट बैलेंस, और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है add amount minimum amount is thousand. तो ये पता नहीं क्यों है, बट या ढाई सौ भी हो जाता है, कम से कम ढाई सौ आप डाल सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे टू फिफ्टी डाल लिया हूँ। जो भी बहुत सारे बटन है जो जिस पे क्लिक करोगे वो उसका आ जाएगा, लेकिन अगर आप ढाई सौ के मल्टीपल में डालोगे फॉर एग्जांपल सेवन फिफ्टी, तो वो भी वर्क करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अभी के लिए टू फिफ्टी ही डालता हूँ, ठीक है। टू फिफ्टी डाला और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक पेमेंट मेथड चूज़ करता हूँ। मैं अभी के लिए पेटीएम चूज़ करता हूँ। ये स्कैन आप चाहो तो स्कैन करके पेमेंट कर दो और फिर यहाँ पे अपलोड कर दो। मैं क्या करता हूँ, ये यू पी आई I D है ना, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। इस पर क्लिक किया और ये कॉपी हो गया, ठीक है। अभी चलते हैं अपने पेमेंट गेटवे पे, आई मीन पेमेंट मेथड पे, नॉट गेटवे पे, पेटीएम पे। इसको ओपन किया मैंने, ठीक है। इसको ओपन किया और इस वाले स्कैन एंड पे पे क्लिक करो। तो स्कैन एंड पे पे क्लिक करोगे तो स्क्रीनशॉट लेके भी कर सकते हो पेमेंट, लेकिन यहाँ पे इंटर मोबाइल नंबर और पे पे क्लिक करो और इसको पेस्ट कर दो जो भी वहाँ से कॉपी किया था। और ये वाली आईडी आई, इस पर मैंने कुछ दिन पहले भी पेमेंट किया था तो वो वाली यहाँ पे दिख रही है। मैं फिर से पेमेंट कर रहा हूँ टू फिफ्टी, ठीक है। सिक्योर पेमेंट, अपनी बैंक चूज़ किया मैंने। अभी देखो स्क्रीन शेयरिंग ऑन है, इस कारण मैं इसको रिकॉर्ड नहीं कर पाऊँगा, बट अभी के लिए मैं क्या करूँगा ना, दूसरे मोबाइल से आपको रिकॉर्ड करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो चलो मैं दूसरे मोबाइल से रिकॉर्ड करके दिखा रहा हूँ, लेकिन उसके लिए क्या करना पड़ेगा ना, मेरे को स्क्रीन शेयरिंग ऑफ करना पड़ेगा, लेकिन दूसरे मोबाइल से वो ऑन रहेगा, ठीक है।
तो मेरा स्क्रीन शेयरिंग यहाँ से ऑफ किया मैंने, ठीक है। अभी क्या है कि यहाँ पे गॉट इट पे क्लिक करो और यहाँ पे प्रोसीड टू सिक्योर करो और यहाँ पे करो। मैं थोड़ी देर के लिए अपनी पासवर्ड हाइड कर रहा हूँ ताकि आप लोग देख ना सको, ठीक है। इधर पेमेंट दबा दिया है मैंने, अभी सबमिट करता हूँ। सबमिट किया, ये पेमेंट हुआ, ठीक है। अभी क्या करना है, इस पर क्लिक करो और ये वाली स्क्रीनशॉट है ना, आप ले लो। मेरे को लेना पड़ेगा, या ले लिया, या फिर एक काम करता हूँ मैं उधर से ही रिकॉर्डिंग ओपन करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है।
आ, तो चलो यार आ, अभी क्या करते हैं, इसका एक स्क्रीनशॉट लेते हैं। तो स्क्रीनशॉट लिया, अरे यार स्क्रीनशॉट लिया। अभी क्या करते हैं, फिर से वेबसाइट पे जाते हैं और ये जो स्क्रीनशॉट डाला था ना मैंने लिया था अभी, इसको चूज़ फाइल पे क्लिक करो, लाइब्रेरी में जाओ और इसको अपलोड कर दो। ये ये वाली लिया था मैंने, इसको डन कर दो। जैसे ही डन करोगे और सबमिट करोगे, ठीक है, ये रिक्वेस्ट जाएगा और ये प्रोसेसिंग में चला गया। प्रोसेसिंग में गया, इसमें दो मिनट टाइम लगेगा और दो मिनट बाद अभी आप देख सकते हो 220 वैलेट में अवेलेबल है, ठीक है। जैसे इधर से कंप्लीट करेंगे ये वाली वैलेट अमाउंट कंप्लीट होगी। थोड़ी देर वेट करो, वो हो जाती है विद इन दो टू तीन मिनट चार मिनट जैसा मतलब ऑर्डर्स हैं वो कंप्लीट हो जाती है, ठीक है। तो वेट करते हैं। रिफ्रेश किया मैंने फिर से, या अभी देखो आप कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है, ये वाली कंप्लीट हो चुकी है। और आप पहले 220 वैलेट अमाउंट था, अब दो चार सौ सत्तर हो गया। ढाई सौ डाला, 220 में ढाई सौ ऐड करोगे तो वो 470 ही होगा, हाँ ठीक है। अभी क्या करते हैं, रिचार्ज करके दिखाते हैं। तो मैं रिचार्ज वाले बटन पे क्लिक करता हूँ, MLBB recharge पे जाता हूँ और यहाँ पे अपनी यूज़र आईडी डाल दो। अगर आपको पता नहीं यूज़र आईडी और जोन आईडी क्या है तो डायरेक्ट अपने गेम में जाओ और अपने प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करो, ठीक है। प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करोगे, टटा टटा ये लोड कर रहा है, हाँ। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है मेरे नाम के नीचे आईडी और उसके साथ ब्रैकेट में वो एक और आईडी है, ठीक है। तो लेफ़्ट वाला वो आईडी कहलाता है और राइट वाला जोन आईडी कहलाता है, ठीक है। तो मेरे केस में क्या है, मैं अपना इधर आऊँगा, ठीक है। मेरे केस में मेरा आईडी है one nine two six zero eight five one और जोन आईडी है अपना टू ज़ीरो टू थ्री, ठीक है। और मेरा नाम आ गया। मैं क्या करता हूँ कि 120 वाली एक और <coughs> रिचार्ज करता हूँ। यहाँ पे ईमेल मेरा ऑलरेडी आ गया क्योंकि मैंने लॉगिन किया था। आपके केस में ये मोबाइल नंबर नहीं आएगा, मे भी नहीं आ सकता है और आ भी सकता है। आ, तो अगर मोबाइल नंबर नहीं है तो अपना मोबाइल नंबर डाल लेना। और इस बार ना कोई पेमेंट गेटवे चूज़ मत करना, डायरेक्ट ये सिंपल ड्यू कॉइन चूज़ करना और प्रोसीड टू चेकआउट करना। प्रोसीड टू चेकआउट करने के बाद ये ऑर्डर डिटेल्स आएगा, ठीक है। यहाँ पे डायरेक्ट सबमिट कर देना और ये बूम आपका वैलेट अमाउंट कट गया, 350 बचा, 120। और ये देखो ये वाली ऑर्डर पूरा कंप्लीट हो गया, ठीक है। 78 प्लस 8 Diamond मतलब 86। अभी चलते हैं गेम में। मेरे पास पहले से कितना था,
दो सौ छः, ठीक है। अभी नहीं आई है तो एक बार क्या करते हैं ना, गेम को इसको रीस्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि MLBB का सर्वर थोड़ा स्लो है आजकल। तो इसको गेम को रीस्टार्ट करते हैं और चेक कर लेते हैं कि अमाउंट आई है कि नहीं। पहले से 206 था, अभी 86 आने के बाद ये कितना होना चाहिए, 86 और 206, 292 होना चाहिए। तो ये है आपका 292 Diamond, आप देख सकते हो ऊपर, ठीक है। तो दैट्स इट, इतना सिंपल है, फटाक से रिचार्ज करो, जाओ सिंपल ड्यू से। ये एकदम सेफ है और सिक्योर है, ठीक है। तो thanks guys, thanks for watching. Subscribe button दबा देना, लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, कोई इश्यू हो तो वीडियो पे कमेंट करना, ठीक है। या फिर उन लोगों का व्हाट्सएप नंबर भी है वेबसाइट पे, उस पर कमेंट करना, सब कुछ सॉल्व होगा। Thank you, thanks for watching.